हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का YouTube channel Sri art gallery में। आज के टॉपिक में हम लोग डिस्कस करेंगे इम्पॉर्टेंट टॉप 25 क्वेश्चन को। ये क्वेश्चन जो होंगे ayodhya ram mandir से रिलेटेड होंगे, जो कि आप लोगों के सभी एग्जाम के लिए इम्पॉर्टेंट साबित होंगे। तो आप सभी लोग मेरे साथ बने रहिए इस प्रैक्टिस सेट में, और किसी भी क्वेश्चन में डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। पहला क्वेश्चन आप लोगों के स्क्रीन पर है। क्वेश्चन है पहला कि अयोध्या मंदिर किस शैली में निर्मित है, और इस क्वेश्चन के चार विकल्प दिए गए हैं, नागर, द्रविड़, बेसर और इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ए, नागर शैली, क्योंकि अयोध्या में जो स्थित राम मंदिर है वो भारतीय मंदिर शैली के अकॉर्डिंग नागर शैली में निर्मित की गई है। और आप सभी लोग जानते हैं कि मंदिर शैली की तीन शैलियां मानी जाती हैं, नागर शैली, द्रविड़ शैली और बेसर शैली। तो इस क्वेश्चन का बेस्ट ऑप्शन जो हो जाएगा वो ए हो जाएगा, जो आप लोग देख रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर अगर हम लोग बात करें, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है कि राम मंदिर कितने वर्षों में तैयार हुआ। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। अगर हम लोग बात करें इस क्वेश्चन के ऊपर तो जो राम मंदिर है वो कितने वर्षों में तैयार हुआ, तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा सी, लगभग चार वर्ष इसको लग चुके हैं इसको निर्माण होने में। अगर हम लोग बात करें कि इसकी स्थापना कब होती है, तो इसकी स्थापना की अगर हम लोग बात करें तो याद रखिएगा 5 अगस्त 2020 को इसकी स्थापना होती है। और इसकी प्राण प्रतिष्ठा कब होने वाली है, तो ये होने वाली है 22 जनवरी 2024 को। तो इसके अकॉर्डिंग अगर हम लोग बात करें तो लगभग चार वर्षों का टाइम लग चुका है। तो इस क्वेश्चन को आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करेंगे हम लोग, जो थर्ड नंबर का क्वेश्चन है कि राम मंदिर की आधारशिला रखी गई। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, क्योंकि राम मंदिर की जो आधारशिला रखी गई थी वो 5 अगस्त 2020 को रखी गई थी। तो राइट आंसर थर्ड का बी होगा, इसको नोट करेंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि राम मंदिर कहाँ स्थित है, ऑप्शन के रूप में नर्मदा नदी, गंगा नदी, सरयू नदी और यमुना नदी दिया गया। तो राम मंदिर जिस नदी के तट पर स्थित है उसको हम लोग क्या कहते हैं, सरयू नदी कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा वो सरयू नदी होगा, क्योंकि अयोध्या में जो राम मंदिर स्थित है वो सरयू नदी के तट पर स्थित है। तो इसको नोट करेंगे आप लोग। ये जितने भी क्वेश्चन आप लोगों को प्रोवाइड किए जा रहे हैं वो आप लोगों के एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित होंगे। तो अभी तक अगर आप लोगों को अच्छे लगे हों तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, और जो पहली बार वॉच कर रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक जरूर कर दीजिएगा लास्ट तक देखते देखते। नेक्स्ट क्वेश्चन पर अगर हम लोग बात करें पांचवें नंबर का क्वेश्चन है कि राम मंदिर मॉडल के मुख्य शिल्पी हैं। देखिएगा इस क्वेश्चन के जो प्रैक्टिस सेट में आप लोगों को नए नए क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। अगर ये क्वेश्चन आप लोग कंप्लीट कर लेते हैं तो राम मंदिर से बनने वाले, चाहे उसकी स्ट्रक्चर हो, चाहे राम मंदिर में निर्मित मूर्ति हो, राम मंदिर में लगने वाले जो पत्थर हैं और राम मंदिर में जो गर्भगृह में जो स्थापित होने वाली मूर्ति है उसकी कलर, उसकी जो पत्थर है, हर एक पॉइंट पर हम लोग डिस्कस कर लेंगे इस टॉपिक में, तो कोई भी क्वेश्चन आप लोगों से मिस नहीं होने वाला। तो क्वेश्चन नंबर फाइव जो दिया गया है कि राम मंदिर मॉडल के मुख्य शिल्पी कौन है, तो यहाँ पर ऑप्शन के रूप में दिया गया है कि मुंबई, दिल्ली, गुजरात और कर्नाटक। यहाँ पर ऑप्शन के अकॉर्डिंग बात किया जा रहा है कि राम मंदिर मॉडल के मुख्य शिल्पी हैं, मतलब कहाँ के निवासी हुए हैं, तो मुंबई, दिल्ली, गुजरात और कर्नाटक। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा वो सी हो जाएगा, क्योंकि जो राम मंदिर के जो मुख्य शिल्पी हैं इनका संबंध जो है वो गुजरात से है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का जो राइट आंसर हो जाएगा वो सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर अगर बात करें हम लोग, क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि राम मंदिर मॉडल के मुख्य शिल्पी हैं। ऑप्शन के रूप में राम बी सुतार, अरुण योगी, सी सोमपुरा और निखिल। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा सी, मतलब चंद्रकांत सोमपुरा। इनका पूरा नाम जो है वो याद रखेंगे आप लोग, क्या नाम है? चंद्रकांत सोमपुरा इनका पूरा नाम है और इनका संबंध जो है वो गुजरात राज्य से है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो राइट आंसर हो जाएगा वो सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात कर ले हम लोग, क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है कि मशहूर चंद्रकांत सोमपुरा हैं, क्या हैं? चित्रकार हैं, मूर्तिकार हैं, वास्तुविद हैं या छापाकार हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो सी हो जाएगा। चंद्रकांत सोमपुरा जी जो हैं एक प्रसिद्ध वास्तुविद हैं, अर्थात इनका संबंध जो है ये स्थापत्य कलाकार के रूप में जाने जाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है एट नंबर का कि अब तक की सबसे बड़ी राम मूर्ति कहाँ स्थित है? आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, Bihar और उत्तर प्रदेश। कहने का तात्पर्य यह है कि अब तक की सबसे बड़ी जो राम मूर्ति बनी हुई है वो कहाँ पर स्थित है? मतलब पूरे वर्ल्ड में अगर बात किया जाए कि राम मंदिर, सॉरी राम मूर्ति कहाँ पर बनी है, तो ऑप्शन के रूप में जो इसका सही विकल्प हो जाएगा वो हो जाएगा डी, उत्तर प्रदेश में। क्योंकि राम मूर्ति जो बनी है, स्टैचू जो बनी है वो उत्तर प्रदेश में बनी है। आगे हम लोग डिस्कस करेंगे इसके मेजरमेंट के बारे में। तो क्वेश्चन नंबर एट का जो राइट आंसर हो जाएगा वो डी हो जाएगा, नोट करेंगे आप लोग।
नेक्स्ट क्वेश्चन पर अगर हम लोग बात करें, क्वेश्चन नंबर नाइन है कि भगवान राम की सबसे बड़ी मूर्ति स्थित है। देखिए ये जो मूर्ति है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप लोगों से क्वेश्चन पुटअप किया जा सकता है, इसको डबल स्टार करेंगे, क्योंकि भगवान राम की जो सबसे बड़ी मूर्ति बनी है ये पूरे वर्ल्ड की बात किया जा रहा है। पूरे वर्ल्ड में सबसे ऊंची सबसे बड़ी मूर्ति जो बनी है वो कहां पर बनी है? उत्तर प्रदेश में। और उत्तर प्रदेश में कहां पे बनी है? सिंगेरपुर, अयोध्या, सीतामढ़ी या प्रयाग। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा बी, अयोध्या में बनी है। राम मंदिर जो बन रही थी उससे पहले से ही इस पे निर्माण कार्य चालू था और ये भगवान राम की बनने वाली सबसे ऊंची सबसे बड़ी प्रतिमा स्थित है अयोध्या में। इसके बारे में आप लोग देख रहे हैं, ये है भगवान राम श्री की प्रतिमा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर बात करें हम लोग, क्वेश्चन है टेंथ नंबर का कि सबसे बड़ी राम मूर्ति की लंबाई है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको डबल स्टार करेंगे क्योंकि ये आप लोग ध्यान देंगे कि सबसे बड़ी राम मूर्ति की लंबाई कितनी है, 200 मीटर, 215 मीटर, 251 मीटर और 225 मीटर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा सी, क्योंकि भगवान राम की जो अयोध्या में स्टैचू बनी है, जो मूर्ति बनी है, इसकी टोटल लंबाई जो है वो 251 मीटर है, ये याद रखेंगे। यहां पर मैं आप सभी लोगों को थोड़ा सा समझाने की कोशिश करूंगा, आप लोग मिस मत करेंगे। आप लोग जो ये स्टैचू देख रहे हैं इसमें जो इसका टोटल मतलब प्लिंथ बीम से लेकर छतरी तक की बात पुटअप किया जा रहा है। अगर प्लिंथ बीम और छतरी का पूरी हाइट लेकर अगर बात किया जाए कि सबसे बड़ी राम मूर्ति की लंबाई जो है वो 251 मीटर मापी गई है। लेकिन अगर सिर्फ और सिर्फ भगवान राम की मूर्ति, अगर सिर्फ भगवान राम की स्टैचू की बात किया जाए तो इनकी जो ऊंचाई है, भगवान श्री राम की स्टैचू की ओनली जो ऊंचाई है वो 181 मीटर बताई गई है, ठीक है। और इसमें अगर हम लोग प्लिंथ बीम और भगवान राम के ऊपर जो छतरी लगी है इसकी अगर ऊंचाई दोनों को ऐड कर दें तो टोटल ऊंचाई जो होती है 251 मीटर हो जाती है। तो ये बहुत ही माइनर मिस्टेकिंग आप लोग कर सकते हैं एग्जाम में, तो आप लोग इसको याद रखेंगे, दोनों मेजरमेंट को याद रखेंगे। राइट आंसर सी को आप लोग टिक करेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है इलेवेंथ नंबर का कि अयोध्या में बनने वाले श्री राम की मूर्ति के मुख्य वास्तुकार हैं। मतलब अयोध्या में बनने वाले श्री राम की मूर्ति के मुख्य वास्तुकार कौन हैं? याद रखेंगे, राम की मूर्ति के मुख्य वास्तुकार कौन है? ऑप्शन के रूप में चंद्रकांत सोमपुरा, जय काकतीय, राम सुतार और कोई नहीं। तो अयोध्या में बनने वाले श्री राम की मूर्ति के जो मुख्य वास्तुकार हैं, यहाँ पर जो ऑप्शन में दिया गया है, क्योंकि देखिए चंद्रकांत सोमपुरा जी जो हैं एक वास्तुविद हैं, तो ये होंगे नहीं। जय काकतीयार, राम भी सुतार और इनमें से कोई नहीं। तो इस पर जो स्टैचू ऑफ जो गॉड जो राम जी हैं, इनकी जो मूर्ति निर्मित की गई है ये जय काकतीयार के द्वारा निर्मित की गई है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो बी हो जाएगा, क्योंकि ये एक मुख्य वास्तुकार के रूप में माने जाते हैं। यहाँ पर कंफ्यूजन आप लोग मत रखिएगा, क्योंकि भगवान श्री राम की जो अयोध्या के गर्भगृह में जो मूर्ति भगवान राम की रखी गई है वो अलग है, लेकिन ये जो अयोध्या में बनने वाले भगवान श्री राम की जो मूर्ति है, जो स्टैचू बनी हुई है, जो जिसकी मेजरमेंट 251 मीटर है, उसकी बात है, तो इसका राइट आंसर जय काकतीयार होंगे। तो आप लोग याद रखेंगे इन सभी मेजर पॉइंट को। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करें हम लोग, क्वेश्चन नंबर 12 है कि अयोध्या में राम मंदिर की ऊंचाई कितनी है? ऑप्शन के रूप में 251 मीटर, 161 मीटर, 181 फीट या 261 फीट। तो यहाँ पर याद रखेंगे अयोध्या में राम मंदिर की अगर ऊंचाई पुटअप करें आपसे तो इसकी ऊंचाई है 161 फीट है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको डबल स्टार करेंगे। है कि अयोध्या का प्राचीन नाम ग्रंथों में मिलता है, ऑप्शन के रूप में धारापुर, साकेत, कुसुमपुर और रुमिंदेई। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा बी, साकेत के नाम से हम लोग जानते हैं। अयोध्या का प्राचीन नाम जो ग्रंथों में मिलता है वो साकेत के नाम से मिलता है। तो राइट आंसर जो हो जाएगा वो बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर अगर हम लोग बात करें, क्वेश्चन नंबर 14 है कि ayodhya ram mandir कितने मंजिल का है? जो अयोध्या में राम जी का मंदिर बन रहा है वो कितने मंजिल में निर्मित किया गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा सी, क्योंकि ये 3 मंजिल का है। राइट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 50 नंबर का कि ayodhya ram mandir में किन पत्थरों का प्रयोग है? Very very important point. Ayodhya में जो राम मंदिर निर्मित किया गया है उसमें किन पत्थरों का निर्माण किया गया है? तो इसका राइट आंसर जो होगा उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश या आंध्र प्रदेश। तो राइट आंसर बी हो जाएगा, क्योंकि ayodhya ram mandir में जिन पत्थरों का प्रयोग किया गया है वो राजस्थान के जो पत्थर हैं वहां से इनको आयातित किया गया है। तो राइट आंसर बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है सिक्सटी नंबर का कि राम मंदिर में लगने वाला जो शालिग्राम पत्थर है वो उसके बारे में पुटअप किया जा रहा है और ऑप्शन के रूप में पुटअप कर रहा है कर्नाटक, भूटान, नेपाल और राजस्थान। तो राम मंदिर में लगने वाला जो शालिग्राम पत्थर है वो कहाँ से आयातित किया गया था? तो वो नेपाल से आयातित किया गया था। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंटी नंबर का है कि गर्भगृह में स्थापित राम मूर्ति की ऊंचाई है, अर्थात अयोध्या में बनने वाला जो राम मंदिर है उस राम मंदिर के गर्भगृह में जो भगवान श्री राम की मूर्ति का निर्माण किया गया है उस मूर्ति के बारे में अब ऊंचाई के बारे में पुटअप कर रहा है कि छह फीट, सात फीट, आठ फीट या नौ फीट। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, क्योंकि गर्भगृह में लगने वाला जो मूर्ति है उसकी ऊंचाई सात फीट बताई गई है। तो राइट आंसर बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन एट्टी नंबर का है कि रामलला के विग्रह के मूर्तिकार हैं, अर्थात गर्भगृह में जो लगने वाली जो रामलला की जो मूर्ति है उसके मूर्तिकार कौन है, उसको बनाने वाले कौन है। ऑप्शन के रूप में गणेश भट्ट, सत्यनारायण पांडे, अरुण योगी राज या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का सही ऑप्शन जो हो जाएगा वो सी हो जाएगा, क्योंकि इस मूर्ति को बनाने वाले जो मूर्तिकार हैं वो अरुण योगी राज जी हैं, जो कि आप लोग पिक के माध्यम से देख रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइनटीन नंबर का है कि murtikar arun yogiraj मूलतः हैं। तो murtikar arun yogiraj जो मूलतः कहाँ से हैं, ऑप्शन के रूप में दिया गया है कर्नाटक, राजस्थान, उत्तर प्रदेश या मैसूर। तो murtikar arun yogiraj जो मूलतः जो हैं वो मैसूर से हैं, अर्थात क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है ट्वेंटी नंबर का कि विग्रह में स्थापित राम की मूर्ति का वर्ण है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पर दिया गया है लाल, श्याम, सफेद और ग्रे। दोस्तों यहां पर याद रखेंगे यहां पर वर्ण के बारे में बात किया जा रहा है। वर्ण करने का मतलब कि रंग, अर्थात जो भगवान राम की मूर्ति निर्मित की गई है उसका कलर किस कलर का है। तो याद रखिएगा इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो है श्याम वर्ण में निर्मित की गई है, श्याम अर्थात काले रंग में निर्मित की गई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है 21 नंबर का कि गर्भगृह में स्थापित मूर्ति किस पत्थर में निर्मित की गई है। ऑप्शन के रूप में दिया गया है बलुआ पत्थर, संगमरमर पत्थर, शालिग्राम पत्थर या श्याम पत्थर। तो क्वेश्चन नंबर 21 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो डी हो जाएगा। ये श्याम पत्थर में निर्मित किया गया, काले रंग के पत्थर में निर्मित किया गया है। तो क्वेश्चन नंबर 21 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 22 नंबर का है कि अरुण योगी राज के पिता पेशे से हैं। याद रखिएगा यहाँ पर अरुण योगी राज जो हैं, मूर्तिकार जो हैं, इनके पिता जो हैं वो पेशे से क्या हैं, तो छापाकार, चित्रकार, मूर्तिकार और वास्तुकार। तो इनके पिता जो हैं ये पेशे से एक प्रसिद्ध मूर्तिकार हैं, मतलब इनका पूरा परिवार जो है वो मूर्तिकार के श्रेणी में आता है। तो ये इनका पूरा मतलब कि ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करें हम लोग, 23 नंबर का क्वेश्चन है कि वर्तमान में रामलला की मूर्ति का वजन कितना है। बेहतरीन ये पॉइंट है, 100 किलो, 150 किलो, 250 किलो या 300 किलो। तो वर्तमान में जो रामलला की जो मूर्ति गर्भगृह में स्थापित की गई है इसका वजन जो मापा गया है वो लगभग 150 किलोग्राम बताई गई है, 150 से 200 किलोग्राम के बीच में बताई गई है। तो क्वेश्चन नंबर 23 का जो राइट आंसर है वो बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 24 नंबर का कि श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र के महासचिव हैं, जो कि बहुत ही बड़ी बात है। महासचिव जी जो हैं, याद रखना है, जो जन्मभूमि क्षेत्र के जो महासचिव जी हैं वो कौन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन पुटअप किया जा सकता है। चंपत राय, पंडित गोविंद, योगीराज और शंकराचार्य। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा वो ए हो जाएगा, चंपत राय जी हैं जन्मभूमि क्षेत्र के महासचिव। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है 25 नंबर का क्वेश्चन है कि अयोध्या में नव्य भव्य मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होगी, जो आप सभी लोग भारत के सभी राज्यों से स्थापित होने वाले जो श्रोतागण हैं और जो इनके श्रद्धालुगण हैं, अयोध्या में जो नव भव्य मंदिर का जो रामलला की जो प्राण प्रतिष्ठा होगी वो 22 जनवरी 2024 को होगी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो बी हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आज के टॉपिक में हम लोगों ने भगवान श्री राम से संबंधित और अयोध्या से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को सॉल्व किया है। 25 बेस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक जरूर करिएगा।